जिले के घंस्याम सी गुप्त महाविद्याले में प्रोफेसर की लापर वाही के चलते 29 परिक्षार्ती परिक्षा देने से वनचित रहे गए बता दे कि इससे पहले भी इसी परिक्षार के कारण PPT-PAT की परिक्षा में सैक्डो परिक्षार्तियों को वनचित रहना पड़ा था आज भी जब B8 की परिक्षा देने जिले के दूर दराज से लोग कॉलेज पहुँचे थे तबी कॉलेज के प्रोफेसर ने करीब 26 परिचारतियों के ओरिजनल अधार काट को डूबलिकेट बताकर परिक्षा हॉल से बहा निकाल दिया। इसके चलते परिक्षारतियों में प्रोफेसर के खिलाफ कॉलेज परिसर में जम कर नारे बाजी की गई इसके साथ भी बहुत हंगामा हुआ। कॉलेज में हंगामा को देख कर नियंतरन करने कॉलेज प्रशासंद्वारा पुलिस बर बुलाया गया। वहीं SBM हरिश मंडावी अपर कलेक्टर धितलहरे मौके पर पहुँच कर समझा इसके बाद हंगामा को शांत किया। क्लिपर 28 के लिए बालोट सी जागेश वर सिनहा की रिपोर्ट। PPT, PAT और आज PMT का पेपर था, PPT के पेपर में 60-70 बच्चे पेपर दिलाने से बंचित रहे एक प्रोफेसर के पारन। उसके बाद P.A.T के पेपर में वैसे ही 40-50 बच्चे एक प्रोफेसर के कारण बंचित रहे हमने इसकी सिकायत P.A.T के पेपर में कलेक्टर के पास की थी जिसकी जाच भी आज चल रही है उसकी उपर जाच कमिटी बैठी हुई है उसके बाद इस कॉलेज के प्रोफेसर ने उ हमारे कॉलेज का प्रोफेसर है और उसकी गलती के कारण बार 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 लोगों को चात्रों को परिशानी का सामना करना पड़ता है जो चार साल तीन साल इस पेपर का इंतजार करते हैं उनके भविश्य के साथ इस प्रोफेसर ने खिलबार की है हमारे सिकायत के बाद वल्ब उस प्रोफेसर को प्रचारे ने परिक्षा प्रभारी बना कि रखा है पता नहीं चलता पतन समझ नहीं आता कि इस कॉलेज का क्या दूर्धसा करेंगे कउलेज के प्रचारे मिल करें आज जो इतने बच्चे अंदर नहीं जा पाएं अगर इनके साब इंसाब ने उता गए आप लोग क्या करवा ही करेंगे सबसे पहले तो ये मामला चालू हुआ पीपीटी की पेपर से पीपीटी की पेपर में 50-60 बच्चे ओरिजनल आईडी कार्ड लाने के बावजूत परिक्षा से वन्चित रह गया सिर्फ एक प्रोफेसर के कारण और हमारी सिकायत पर एक जाच कमीटी भी बैठी लेकिन उसके बाद भी उस प्रोफेसर को केंदराज दक्ष के पत से नहीं हटाया गया जिसके करण फिर जब दुबारा पी एटी का पेपर हुआ फिर 50-60 बच्चे उसी करण वन्चित हो गया एक प्रोफेसर के करण उसके बाद आज बी एट का पेपर था जिसमें फिर यह घटना दोहराई गई और कम से कम 26 लोगों ने अपना ओरिजनल आईडी कार्ड लाया गया था जिसे अपर कलेक्टर के दौरब चेक भी किया गया और इनके दौरब सिकायत हुई है और अपर कलेक्टर ने यह आस्वासन दिया है कि वह व्यापम परिक्षा के इंदर से बात करेंगे और उनके हिट में कडम उठाएंगे लेकिन उसके बात भी चात्रों का यह कहना है कि हाई कोट में जाकर इसके खिलाफ अपील करेंगे और हम उनके साथ हमेशा खड़े हैं अगर वो हाइप जाएंगे तो हम भी हमेशा उनके साथ रहेंगे अगर इस पर कोई कारवाही नहीं होगी तो NSUI इसके लिए आगे अंदोलन करेगी